हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे नेस्टिंग ऑफ लूप्स। तो देखिए, जैसे आप लोगों ने नेस्टेड इफ एल्स स्टेटमेंट पढ़ा है कि इफ एल्स के अंदर दूसरा इफ एल्स, उसके अंदर दूसरा तीसरा इफ एल्स, ऐसे ही लूप्स जो अभी हमने while loop और for loop पढ़ा है, उनके उनमें भी आप नेस्टिंग ऑफ लूप्स कर सकते हैं, यानी एक लूप के अंदर दूसरा लूप आप चला सकते हैं। तो आज हम लोग उसी को डिस्कस करेंगे, that is called nesting of loops. इसमें क्या होता है कि देखिए, इसको समझने के लिए कि how nesting of loop works, हम क्या करते हैं कि हम एक प्रोग्राम का एग्जाम्पल लेते हैं और उसमें हम आपको बताते हैं कि कैसे जो है लूप के अंदर आप लूप चला सकते हैं। तो मान लीजिए, से सपोज कीजिए हमने एक एग्जाम्पल ली प्रोग्राम की, यहाँ पे comment लाइन में हमने लिख दिया program to explain the nesting of loop. Loop के अंदर हम लूप कैसे चलाते हैं उसको बनाने का ये प्रोग्राम है। ये comment लाइन एंड कर दिया हमने। अब हम यहाँ से शुरू करते हैं। मान लीजिए हमने कहा मेन, ठीक है, और पहले हम वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे। तो मान लीजिए हमने वेरिएबल डिक्लेयर किया इंटीजर, यहाँ हमने लिखा से x comma y comma z, तीन इंटीजर हमने डिक्लेयर कर दिया यहाँ पे। अब हमने क्या किया, पहला for loop लगाया for, और for में हमने कंडीशन दी x इक्वल टू वन से थ्री तक, वन से यानी x is equal to one, x is less than equal to three, और हमने यहाँ पे दे दिया x प्लस प्लस। ठीक है, तो ये एक तरह से क्या हुआ, ये हम आपको समझने के लिए comment लाइन में लिख देते हैं, comment स्टेटमेंट देके, ये एक तरह से बाहर वाला लूप हो गया, आउटर लूप। ठीक, अब यहाँ से हमने ये for की बॉडी स्टार्ट की, इस वाले for की, इसके अंदर हमने दूसरी कंडीशन दी for y equal to one से हमने कहा y इक्वल टू वन और y is less than equal to two और y प्लस प्लस, ये हमने दिया। तो ये क्या हो गया, ये लूप के अंदर, यानी ये हो गया इनर लूप, इनर लूप। ठीक, अब इनर लूप के अंदर यहाँ पे हमने इसकी बॉडी के अंदर दिया, लिखा कि साहब z इक्वल टू।
x plus y, ये आपको करना है और फिर प्रिंट कराना है। हमने कहा प्रिंट, तो प्रिंट एफ किया हमने, और क्या क्या प्रिंट कराएंगे, तीनों चीज़ें, x क्या है, y क्या है और z क्या है। तो प्रिंट एफ हमने लिखा x इज इक्वल टू, यहाँ दे दिया परसेंटेज डी, ठीक है। फिर हमने कहा y इक्वल टू, फिर हमने यहाँ दे दिया परसेंटेज डी, और फिर हमने लिखा z इक्वल टू, फिर हमने यहाँ दे दिया परसेंटेज डी और स्लैश एन लगाया ताकि एक लाइन के बाद दूसरी लाइन में अगली रिजल्ट आए, और यहाँ कोट्स क्लोज कर दिया, कॉमा एक्स वाई जेड, और ये हमने यहाँ पे स्टेटमेंट बंद कर दिया। अब इस for को क्लोज किया हमने यहाँ पे, इस for को क्लोज किया यहाँ पे, और इस मेन को क्लोज किया यहाँ पे। तो देखिए ये नेस्टिंग ऑफ loop हुआ। अब आप ये समझिए कि जब ये प्रोग्राम मैं यहाँ पे आपको राइट पैनल में दिखा रहा हूँ, जब ये प्रोग्राम रन करेगा तो देखिए क्या होगा। For x equal to one, x को आपने वन किया, चेक करेगा one is less than equal to three, ठीक है। अब क्या होगा, ये इसके अंदर आएगा तो x इक्वल टू वन है, फिर यहाँ पे चेक करेगा y इक्वल टू वन, ठीक। तो देखिए x, x की एक वैल्यू के लिए ये दो बार चलेगा, y equal to one, y equal to two, ठीक है। आप देखिए पहले यहाँ समझ लीजिए, x इक्वल टू यहाँ हम लिख रहे हैं वैल्यू ऑफ x, और तो x इक्वल टू वन के लिए y वन होगा और टू होगा, फिर x इक्वल टू टू के लिए y फिर से वन होगा, टू होगा, और फिर x इक्वल टू थ्री के लिए फिर y वन होगा, टू होगा। यानी टोटल ये जो अंदर वाला loop है ये दो, दो चार, दो छः बार चलेगा, और बाहर वाला एक दो तीन, यानी टोटल आपको छह लाइंस में रिजल्ट आएगा इसमें। क्लियर? ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब आप देखिए रिजल्ट कैसे आपको मिलेगा, मैं आपको नेक्स्ट उस पर लिख रहा हूँ, ठीक है। जब आप इस प्रोग्राम को रन कराएंगे तो आपको क्या होगा, सबसे पहले लिखा हुआ आएगा x इक्वल टू वन, फिर y इक्वल टू वन और z equal to one, x plus y है तो आ जाएगा टू, ठीक। फिर स्लैश एन हमने दिया यानी अगली लाइन में कंट्रोल जाएगा, तो अगली लाइन, अगली लाइन का मतलब ये है कि देखिए फिर से वापस लौटिए प्रोग्राम पे, यहाँ पे x इक्वल टू वन के लिए ये एक बार एग्जीक्यूट होगा, sorry y equal to one के लिए, और फिर y इक्वल टू टू के लिए फिर एग्जीक्यूट होगा। यानी x की एक वैल्यू के लिए इनर loop दो बार चलेगा, फिर एक वैल्यू के लिए दो बार चलेगा, फिर एक वैल्यू के लिए दो बार चलेगा, तो टोटल छः रिजल्ट आपको मिलेंगे। तो अब यहाँ पे आ जाइए, तो पहली लाइन में तो आपको आएगा x equal to one, y equal to one, z equal to two, और स्लैश एन आपने दिया तो फिर अगली लाइन में तो ये तो x अभी बाहर तो जाएगा नहीं, x वन रहेगा, ठीक है, और y इक्वल टू क्या हो जाएगा? टू, और z कितना आ जाएगा? थ्री। ठीक, अब x की वैल्यू क्या हो जाएगी? टू। ठीक, क्योंकि y की वैल्यू जब थ्री होगी तो इनर loop से बाहर आ जाएगा। ठीक, तो x इक्वल टू टू, y फिर से क्या होगा? वन, z कितना आएगा? थ्री। फिर x equal to two, y equal to two, z कितना आ जाएगा? फोर। फिर y वन टू चल चुका, अब फिर बाहर आएंगे तो x इक्वल टू थ्री और y इक्वल टू वन, तो कित-, z कितना आएगा? फोर। और फिर x equal to three, y equal to two, तो z कितना आ जाएगा? पाँच। ऐसे ये जो स्टेटमेंट है आपका ये छः बार, देखिए इनर loop दो बार चला, ये आया, ये आया, ये आया, और x की वैल्यू देखिए आउट, यानी इसमें आउटर loop जो है, आउटर loop वो तीन बार चल रहा है, x इक्वल टू वन के लिए, फिर टू के लिए, फिर थ्री के लिए, और इनर loop जो है वो y equal to one, y equal to two दो बार चल रहा है और x की तीन वैल्यूज के लिए चलेगा, तो दो तिया छः, टोटल छः रिजल्ट आपको इसलिए इस क्वेश्चन में आपको मिल रहे हैं। तो इस तरह के जो आपको प्रोग्रामिंग करनी होती है, इस तरह की जो प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती है, इसी को नेस्टिंग ऑफ loop कहते हैं। For each value of the inner loop is cycled through, through twice, मतलब x की एक वैल्यू के लिए इनर loop दो बार चला, तो x की टोटल तीन वैल्यू है, तो इनर loop कितनी बार चलेगा? दो तिया छह बार चला। ठीक है, अब इसमें ये तो हो गया आपका नेस्टिंग ऑफ लूप्स। अब इसमें एक चीज और छोटी सी चीज है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि for का अगर आपको मल्टीपल initialisation करना है, इसको आप चाहे तो लिख सकते हैं multiple initialization in the for loop, multiple initialization in the for loop. For loop में for का सिंटैक्स वगैरह हम लोग पढ़ चुके हैं, मल्टीपल initialisation कैसे करते हैं। तो मल्टीपल initialisation देखिए अभी तक तो हम लोग जैसे ऐसे पढ़ा है, for i equal to one, i is less than equal to ten और आई प्लस प्लस कर दिया हमने, इस तरह पढ़ा है हमने। ठीक है, लेकिन अगर आपको मल्टीपल यहाँ पे आई के साथ हमने कहा साहब जे को भी इनिशियलाइज करना है, कोई और वेरिएबल है जे, तो सिंपली आप क्या करेंगे, आप यहीं पे दे दीजिए for, आपने दे दिया जे इक्वल टू से कुछ भी आपने इनिशियलाइज कर दीजिए टू, और आई से loop चलना है तो i equal to one, अच्छा, यहाँ सेमी कॉलन नहीं, यहाँ पे कॉलन रहेगा, केवल इनिशियलाइजेशन। अच्छा, यहाँ पे सेमी कॉलन लगेगा जो जैसे आप देते आए हैं। ये initialisation हो गया, ये टेस्टिंग कंडीशन हो गई और ये आपका इंक्रीमेंटेशन हो गया। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे आपने जे को भी इनिशियलाइज किया, आई को भी इनिशियलाइज किया, इसी को बोलते हैं मल्टीपल initialisation. इसमें क्या होता है, multiple statement can also be used in the incrementation expression of for loop. मतलब we can increment और decrement two or more variables at the same time, however only one expression is allowed in the test. तो ये देखिए आप यहाँ पे मल्टीपल initialisation भी कर सकते हैं, ऐसे ही आप यहाँ पे मल्टीपल इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट भी कर सकते हैं, लेकिन टेस्टिंग कंडीशन एक ही अलाउ होती है। क्योंकि हमने देखिए पिछले वीडियो लेक्चर में जब for हम लोगों ने शुरू किया था तो उस टाइम हमने आपको for का सिंटैक्स पढ़ाया था, for स्टेटमेंट का। उसमें क्या था, for यहाँ पे क्या था, initialisation, उसके बाद सेमी कॉलन, फिर था टेस्टिंग कंडीशन और उसके बाद था इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट या डेक्रीमेंट, कुछ भी करिए इंटेशन ऐसे, ठीक है। अब इसमें क्या है, मल्टीपल initialisation में देखिए वो ये कह रहा है कि for स्टेटमेंट में आप मल्टीपल initialisation कर सकते हैं, मल्टीपल इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट कर सकते हैं, लेकिन टेस्टिंग कंडीशन जो है वो सिंगल ही रहेगी। ये आपको ध्यान रखने वाली चीज है, ठीक है। If comma had had been used they could not also have been used to separate multiple statement in the initialization expression, ठीक है। तो और ये ध्यान रखिएगा कि देखिए ये जो सेमीकॉलन, ये, ये जो सेमीकॉलन है ये अपनी जगह रहेंगे, आपको यहाँ मल्टीपल करना है, यहाँ मल्टीपल करना है, उनको आप कॉमा से सेपरेट करेंगे, जैसे हमने यहाँ पे किया, ये कॉमा लगाया है हमने, ठीक। तो जैसे आपने कहा for, सपोज कीजिए आपने कहा कि for I equal to one comma J equal to two, ये हो गया सेमी कॉलन। यहाँ आपने कंडीशन दी J is less than equal to से कुछ भी टेन। फिर यहाँ पे आपने क्या किया, आई को बढ़ाना चाह रहे हैं आप, दे दीजिए आई प्लस प्लस, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और लेकिन अगर यहाँ पे अगर आप जे यूज कर रहे हैं तो पहले आप यहाँ पे जे दे दीजिए, फिर कॉमा करके आप आई प्लस प्लस कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। तो यानी मल्टीपल initialisation आप कर सकते हैं for loop में और मल्टीपल इंक्रीमेंटेशन या डिक्रीमेंटेशन कर सकते हैं, लेकिन टेस्टिंग कंडीशन एक for स्टेटमेंट में एक ही यूज होगी। Clear? So this was all about for today. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट कोई कंफ्यूजन है तो comment लाइन में comment करके पूछिए।
और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you.